एक्सेलेंसी नमश्कार सबसे पहले तो मैं 14 दिसंबर को आपके कारकाल के पांचवे वर्ष में प्रवेश के लिए बधाई और सुबकामनाई देना चाहता हूँ मैं इस साल उजबेकिस्तान की यात्रा के लिए उत्सुख था कोविड-19 महामारी की वज़े से मेरी यात्रा तो नहीं हो पाई लेकिन मुझे खुशी है कि वर्ष फॉम एनिवेर के इस काल में हम आज वर्ष्यूल माध्यम से मिल रहे हैं एक्सलेंसी भारत और उजबेकिस्तान दो समरुद्ध सब्वेताएं हैं हमारे प्राचीन समय से ही निरंतर आपर सी संपर्ग रहे हैं हमारे खेत्र की चुनोतियां और आउसरों के बारे में हमारी समझ और एप्रोच में बहुत समानता है और इसलिए हमारे समन्थ हमेशा से बहुत मजबूत रहे हैं 2018 और 2019 में आपकी भारत यात्राओं के दोरान हमें कई मुद्धों पर चर्चा करने का आउसर मिला जिससे हमारे समंधों में एक नई गती देखने को मिली एक्सलेंसी, उग्रवात, कट्टरवात तथा अलगाववात के बारे में हमारी एक जैसी चिन्ताए हैं हम दोनों ही आतंगवात के खिलाप द्रड़ता से एक साथ खड़े हैं छेत्रिय सुरक्षा के मुद्धों पर भी हमारा एक जैसा नजरिया है हम सहमत है कि अफगानिस्तान में शांती की भाली के लिए एक ऐसी प्रक्रिया आवशक है जो स्वयम अफगानिस्तान की अगवाई, स्वामीत्व और नियंत्रण में हो पिछले दो दसकों की उपलद्यों को सुरक्षित रखना भी आवशक है भारत और उजबेकिस्तान ने मिलकर इंडिया सेंट्रल एशिया डायलोग की पहल ली थी इसकी सुरुवात पिछले वर्ष समरकन से हुई थी एक्सलेंसी पिछले कुछ वर्षों में हमारी आर्थिक साज़ेदारी भी मजबूत हुई है हम उजबेकिस्तान के साथ अपनी डेवलप्मेंट पार्टर्शिप को भी और गनिस्ट बनाना चाहते हैं मुझे यह जानकर खुशी है कि भारतिय लाइन ओप क्रेडिट के अंतरगत कई प्रोजेक्स पर विचार किया जा रहा है आपकी विकास प्राप्तिताओं के अनुसार हम भारत की एक्स्परटाइज और एक्स्परियंस साजा करने के लिए तयार है इंफरस्टर, आईटी, शिक्षा, स्वास्थ, ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिलिंग जैसे ख्षयोत्रों में भारत में काफी काविलियत है जो उजबेकिस्तान के काम आ सकती है हमारे बीच क्रिशी समन्द, जॉइंट वर्किंग ग्रूप की स्थापना एक महत्वपूर्ण और सकानात्पक कदम है इससे हम अपने क्रिशी व्यापार को बढ़ाने के अवसर खोच सकते हैं जिससे दोनों देशे के किसानों को मदद मिलेगी एक्सलेंसी, हमारी सुरक्षा साजेदारी दीपक्षिय समन्दों का एक मजबूत स्तंब बनती जा रही है पिछले वर्ष हमारे ससस्त्र बलों का सबसे पहला सैयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ स्पेस और एटमिक एनरजी के ख्षित्रों में भी हमारे सैयुक्त प्रयास बढ़ रहे हैं यह भी संतोष का विशा है कि कोविड-19 महमारी के इस कटिन समय में दोनों देशों ने एक दूसरे को भरपूर सहयोग दिया है चाहे दवाईयों की आपूर्ती के लिए हो या एक दूसरे के नागरिकों को सुरक्षित घर लवटाने के लिए हमारे प्रदेशों के बीच भी सहयोग बढ़ रहा है गुजरात और अंदिजों की सफल भागिदारी के मॉडल पर अब हरियाना और फरगाना के बीच सहयोग की रूपरेखाब बन रही है एक्सलेंसी आपके नेतुरत्व में उजबेकिस्तान में महत्वपूर्ण बढ़लाव आ रहे हैं और भारत में भी हम रिफार्म्स के मार्ग पर अडिख हैं इससे पोस्ट कोविड काल में हमारे बीच आपसी सहयोग के संभावनाएं और बढ़ेगी मुझे विश्वास है कि आज की हमारी चर्चा में और इस चर्चा से इस प्रयासों को नई दिशा और उर्जा मिलेगी एक्सलेंसी मैं अब आपको आपके ओपनिंग रिमार के लिए आमंतरित करता हूँ